एवरीवन, स्वागत है आपका Grow with Skills में। आज हम एक्सेल में दो फंक्शंस को समझने वाले हैं। पहला फंक्शन रिप्लेस और दूसरा फंक्शन सब्स्टिट्यूट। जो मैक्सिमम लोगों को लगता है कि रिप्लेस और सब्स्टिट्यूट फंक्शंस लगभग एक ही होते हैं, बट ऐसा नहीं है, दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है और दोनों ही बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाले फंक्शंस हैं। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं और दोनों के बीच में डिफरेंस समझते हैं। तो पहला जब हमारा जो फंक्शन है वो है REPLACE Function. रिप्लेस में आप सिंटैक्स अगर देखेंगे तो इसमें हमारे पास हमारे पास कुछ आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। पहला ओल्ड टेक्स्ट, कि आपको पुराना कौन सा टेक्स्ट है जिसको आपको रिप्लेस करना है। स्टार्टिंग नंबर, स्टार्टिंग पोजीशन आपको देनी होती है। उसके बाद नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, कितने कैरेक्टर्स को रिप्लेस करना है वो आपको देना होता है। उसके बाद न्यू टेक्स्ट क्या देना है वो आपको देना है। रिप्लेस का मेनली काम क्या होता है, हमारा कोई भी एक टेक्स्ट है, उस टेक्स्ट में से अगर हम पर्टिकुलर टेक्स्ट को रिप्लेस करना चाहते हैं तो वो हम रिप्लेस के थ्रू कर सकते हैं। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल में देखते हैं। ये मैंने फर्स्ट एग्जाम्पल लिया है, यहाँ पर मैंने कुछ भी डेटा लिया है, ये कोई रियल डेटा नहीं है, रॉ डेटा है। मैंने सबसे पहला लिखा है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2018। ठीक है, अब मुझे 2018 की जगह 2016 करना है, बेसिकली 8 को रिप्लेस करना है विद 6। ठीक है, तो अगर हम रिप्लेस फॉर्मूले के थ्रू इसे करते हैं तो क्या होगा, रिप्लेस, ठीक है, ओल्ड टेक्स्ट, सबसे पहले ये पूछेगा कि ओल्ड टेक्स्ट आपका कौन सा है, तो हमारा ओल्ड टेक्स्ट ये है, कॉमा स्टार्टिंग नंबर। अब सबसे बड़ा जो हमारे पास क्वेश्चन आता है वो यही है कि स्टार्टिंग नंबर ये कैसे फाइंड आउट होगा, इसका कोई अल्टरनेट नहीं है, आपको काउंट करके ही फाइंड आउट करना होगा। तो काउंट करके आप फाइंड आउट करेंगे कि ये कौन सी पोजीशन पर है। ठीक है, तो जैसे एट्थ हमारा है ट्वेंटियथ पोजीशन पर, ठीक है, वो हम लिखेंगे इंक्लूडिंग स्पेस, उसके बाद कॉमा नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, कितने कैरेक्टर्स आपको रिप्लेस करने हैं, तो हमें तो एक ही कैरेक्टर करना है, एट को रिप्लेस करना है बस, तो हम दे देंगे one, then comma new text. New text आपका क्या है, अगर हमारा जो न्यू टेक्स्ट है वो कैरेक्टर है तो हम इन्वर्टेड कॉमा के अंदर देंगे, कैरेक्टर नहीं है तो हम नॉर्मली भी दे सकते हैं, तो हम ऐसे ही दे देंगे सिक्स, ब्रैकेट क्लोज और एंटर कर देंगे। तो ये देखिए 2016 हो गया। <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट में मैं अगर आती हूँ तो मुझे जो मेरा मिड है वो कैपिटल लेटर में जो लिखा है मुझे उसको करना है स्मॉल लेटर में। ठीक है, तो वो काम भी मैं रिप्लेस के थ्रू कर सकती हूँ।
ठीक है, यहाँ पर हम आए, टेक्स्ट ले लिया, स्टार्टिंग नंबर उसने पूछा है तो फर्स्ट है, और कितने कैरेक्टर्स हमें रिप्लेस करने हैं तो तीन कैरेक्टर। ठीक है, और रिप्लेस करने के बाद हमें क्या देना है वो हम देंगे इन्वर्टेड कॉमा में, क्योंकि ये है टेक्स्ट मिड, हमें स्मॉल में चाहिए। ठीक है, और ब्रैकेट क्लोज। तो ये देखिए ये आ गया। ठीक है, तो बेसिकली रिप्लेस के थ्रू हम कोई भी टेक्स्ट को किसी भी टेक्स्ट के साथ, अनदर टेक्स्ट के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। बस आपको स्टार्टिंग पोजीशन और कितने कैरेक्टर रिप्लेस करने हैं वो आपको काउंट करके देने होंगे। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल में एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। यहाँ पर मेरे पास है A B C hyphen Gmail dot com. ठीक है, मतलब ये मेरी ईमेल आईडीज़ है, मैंने कुछ भी नाम दिया है, आप ईमेल आईडीज़ कुछ भी हो सकती हैं। तो Gmail dot com, Gmail dot com, Yahoo dot com, इससे आपको समझ में आ रहा है कि ये ईमेल आईडीज़ है, बट ईमेल एड्रेस में एट द रेट होना मैंडेट है। तो हम, हमें यहाँ पे क्लियरली डिस्प्ले हो रहा है कि हाइफन की जगह पर एट द रेट होना चाहिए था। ठीक है, तो हम वही रिप्लेस करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे रिप्लेस, सॉरी इक्वल टू हम भूल गए, रिप्लेस। ठीक है, ओल्ड टेक्स्ट हमारा ये है, स्टार्टिंग नंबर तो ए बी सी तीन और चौथा फोर्थ नंबर पे हमें बदलना है। नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, कितने कैरेक्टर्स बदलने हैं, एक ही बदलना है, हाइफन एक ही है, कॉमा क्या तुम्हें नया टेक्स्ट चाहिए, तो नया टेक्स्ट हमें एट द रेट चाहिए, वो हमने दे दिया और एंटर कर दिया। ठीक है, अब हो सकता है जो जी मेल डॉट कॉम से पहले, जो डोमेन से पहले नाम होता है वो हमेशा हर इंसान का अलग-अलग होता है और उसकी कैरेक्टर लिमिट अलग-अलग होती है। ठीक है, तो अगर हम एक के अकॉर्डिंग फार्मूला लगाते हैं विद यूजिंग REPLACE Function, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो सारे ही आपके डेटा के लिए करेक्ट हो। जैसे इसी एग्जाम्पल में अगर हम देखते हैं, मैं डाउन करती हूँ, फार्मूला को कॉपी करती हूँ, तो आप देख रहे होंगे मेरी सारी ईमेल आईडीज़ गलत हो चुकी हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें इस पे एक जो REPLACE Function है उसकी कुछ बाउंडेशंस भी हैं। वो सिर्फ एक टेक्स्ट को पास करता है, सॉरी टेक्स्ट को रिप्लेस करता है, जहाँ से हम उसे बोलेंगे वहाँ से वो उसे रिप्लेस करके दे देगा। ठीक है, पूरा का पूरा टेक्स्ट हम इसमें पास नहीं कर सकते कि आप इस टेक्स्ट को रिप्लेस करो इस टेक्स्ट के साथ, हमें सिर्फ स्टार्टिंग पोजीशन देनी होती है और नंबर ऑफ कैरेक्टर्स बताने होते हैं। ठीक है, तो इसकी वजह से रिप्लेस में ये एक कमी है जो हम ओवरकम करेंगे विद SUBSTITUTE Function. तो चलिए अब सब्स्टिट्यूट में जाते हैं।
SUBTITUTE Function के जैसे हम सिंटेक्स की बात करते हैं तो इसमें हमें टेक्स्ट तो देना ही होता है, ठीक है, कौन सा आपका टेक्स्ट है वो। ओल्ड टेक्स्ट क्या है, पहला वाला जो आर्ग्यूमेंट है टेक्स्ट वाला वो वो है कि किसमें आपको चेंजेस करने हैं, ठीक है। ओल्ड टेक्स्ट कि उस जो आपने सिलेक्टेड रेंज है आपकी उसमें से कौन सा ऐसा टेक्स्ट है जिसको आप चेंज करना चाहते हैं, ठीक है, या किसी दूसरे टेक्स्ट को उसकी जगह देना चाहते हैं। न्यू टेक्स्ट आप जो सिलेक्टेड टेक्स्ट है उसकी जगह पे नया क्या टेक्स्ट देना चाहते हैं, ठीक है। और एक और आर्ग्यूमेंट होता है इंस्टेंस का, वो भी मैं आपको थोड़ी देर में बताती हूँ क्योंकि ये ऑप्शनल है, ठीक है। तो अब जैसे हमारा जो फर्स्ट एग्जाम्पल था सेम मैं लेके चलती हूँ कि 2018 को हमने रिप्लेस किया था 2016 पर, राइट। उसमें हम हमारा हमें स्टार्टिंग से काउंट करना पड़ा था कि 8 कौन सी पोजीशन पर है। तो क्या SUBSTITUTE में भी हमें ऐसा ही करना पड़ेगा? करके देखते हैं। SUBSTITUTE, यहाँ पर हमें पूछ रहा है टेक्स्ट, तो हमने ले लिया टेक्स्ट। उसके बाद ये पूछ रहा है कि पुराना आपका टेक्स्ट क्या है, तो पुराना टेक्स्ट हम इसे पूरा बताएंगे, हम इसको पोजीशन नहीं बताएंगे, हम इसे डायरेक्ट बोलेंगे कि 2018 है भाई उसको लो, या फिर आप सिर्फ 8 को लो, ये और भी इजी है, 8 को ले लो। न्यू टेक्स्ट आपको क्या चाहिए, 6 ले लो, और इंस्टेंस को अभी छोड़ देते हैं और एंटर कर देते हैं। तो ये देखिए, तो अब आप ही सोचिए कि रिप्लेस और SUBSTITUTE दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। कुछ चीज़ें रिप्लेस के लिए काफ़ी अच्छी है, कुछ चीज़ें रिप्लेस के लिए अच्छी नहीं है जो हम SUBSTITUTE में यूज़ करते हैं, ठीक है। और अब सेम एग्जाम्पल आते हैं इसके थ्रू। इसमें हमें क्या करना था, हाइफन को रिप्लेस करना था एट द रेट के साथ, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे भी हम करके देख लेते हैं। SUBSTITUTE हमने किया और टेक्स्ट को सिलेक्ट किया। हमें क्या करना है, हाइफन को रिमूव करना है एट द रेट के साथ और ब्रैकेट क्लोज। तो ये देखिए ए बी सी, और मैं अगर इसको ड्रैग करती हूँ तो ये सभी में करेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम पूरा का पूरा टेक्स्ट देते हैं, यहाँ पर हम पोजीशन नहीं बताते उसे। रिप्लेस वाले में हम पोजीशन बताते हैं, इसलिए वहाँ पर मिस्टेक हो जाती है, सारे डेटा के लिए वो क्लियर नहीं हो पाता। लेकिन यहाँ पर हम उसे टेक्स्ट बता देते हैं कि भाई जहाँ पर भी तुझे ये टेक्स्ट मिलेगा तू इसको रिप्लेस कर दियो, या इसकी जगह पे या आप ये दे देना, बस, ठीक है। अब एक और आर्ग्यूमेंट था इसमें इंस्टेंस वाला। इंस्टेंस का क्या मतलब है, सपोज ये मेरे पास डेटा है, ठीक है, जी मेल डॉट कॉम के ए बी सी हाइफन यहाँ पे इसने ले लिया एक्स वाई जेड, ठीक है, फिर हाइफन ये ले लिया है मान लीजिए, ठीक है, एक यूज़र ने अपनी ये ईमेल आईडी ले ली है। अब मुझे यहाँ पर दिख रहा है दो हाइफन है, ठीक है। अगर मैं सेम फार्मूला यूज़ करती हूँ इक्वल टू SUBSTITUTE, अगर सेम फार्मूला यूज़ करते हैं और उसको बोलते हैं कि टेक्स्ट, आपका ओल्ड टेक्स्ट है हाइफन और न्यू टेक्स्ट है आपका sorry comma at the rate, और आप इसको रिप्लेस कर दो, तो ये क्या करेगा, जो फर्स्ट वाला हाइफन था उसे भी एट द रेट बनाएगा और जो सेकंड वाला हाइफन था उसे भी एट द रेट बनाएगा, ठीक है। बट हमें हमारी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ऐसा नहीं चाहिए, हमें ये चाहिए कि जो डोमेन से पहले वाला है, मतलब जो सेकंड वाला हाइफन है, सिर्फ उसी को रिप्लेस किया जाए, उससे पहले वाले को ना किया जाए, क्योंकि वो उस पर्सन का नेम है, ठीक है, वो एट द रेट नहीं होना चाहिए। तो इस केस में हम क्या करेंगे, इंस्टेंस आर्ग्यूमेंट का यूज़ करेंगे। एफ टू प्रेस करेंगे सबसे पहले फार्मूला ओपन करने के लिए, ब्रैकेट हटाएंगे, कॉमा प्रेस करेंगे और इंस्टेंस नंबर में हम उसको देंगे कि फर्स्ट वाला या सेकंड वाला। अगर हम यहाँ पर देते हैं टू तो वो सेकंड वाले को रिप्लेस करके देगा हमें। ये देखिए फर्स्ट वाला उसने हाइफन ही रहने दिया और सेकंड वाले को रिप्लेस करके दे दिया। तो इंस्टेंस का मतलब ये होता है, ठीक है, रिप्लेस और SUBSTITUTE. आई होप आपको दोनों के बीच में डिफरेंस समझ में आया होगा और दोनों ही फार्मूला बहुत ही सिंपल है, बस यूज़ करने का तरीका और क्राइटेरिया आपको समझना होगा। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye.